नमस्कार में दिपाली आइस्टो में करते हैं आज का दिन 25 जिन दी 24 के ऐसा जाने वाला है तो चले शुरूत करते हैं ने शासी बालों के साथ अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन ठयराओ कमान के चलने की जरूरत है किसी भी चीज में आपको आज के दिन सोच समझ कर निरने लेने की जरूरत है जल्द बाजी अगर आपने किसी भी चीज में करी तो वो आपको नकरात्मक परिणाम दे कर जा सकती है सूजबूज का परिचे दीजे फिनांशल डॉक्यमेंट अगर कोई लीगल डॉक्यमेंट है आपके लिए अनुकुलता बनी रहेगी विशबराशी वालों कहीं से कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कारेशेतर में जिस तरह से परिस्तितियां चल रहीं थी काबिले तारीफ में वैसी चलती रहेंगी कुछ खास नकरात्मक सिच्वेशन का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा लेकिन सेकिन आपके दारान किसी व्यक्ति विशेश के साथ आपकी कोई conflicting सेनारियो हो सकता है कोई verbal spat हो सकता है या confusion होने के कारण misunderstanding हो सकती है इसलिए शब्दों का चैन सोथ समझ कर करें और सामने वाला भी अगर आपको कोई statement पास कर रहा है तो उसमें उसी perspective को समझने की कोशिश करें जिस नियत से वो बोल रहा है बात करते हैं मित्रुन राश्वी वालों के लिए आपके लिए अनुकूलता भी आज के दिन बनी रहेगी लेकिन आज के दिन परिवार एक स्थिरता थोड़ी सी आपकी विगड सकती है परिवार में छोटी मोटी चीज को लेकर बहस हो सकती है इसलिए second half के दौरान अपनी वानी पस्यम बनाने की कोशिश करें साथिसाथ आज के दिन अपनी डाइट पर आपको थोड़ा सा कंच्रोल लगाने की कोशिश करनी चाहिए डाइजिस्टिव सस्टम समद्दित कुछ न कुछ दिक्कत हो सकती है वहाँ पर थोड़ा सा चेक पॉइंट लगाने की जरूरत है कारेश यत्र में परिस्टितियां समानेता रहेंगी कुछ खास उतार चलाव देखने को नहीं मिलेगा हावेवर आज के दिन अगर आप प्रयासरत बहुत समय से हैं और कोशिश कर रहे हैं कुछ नया करने की नौकरी चेंच करने की या बिजनस या नेजी वैवसाय को एकस्पैंड करने की तो वो आज के दिन आपकी situation हो सकती है साकार और इसमें कोई व्यक्ति विशेष आपके लिए कोई लाब दायक आपके लिए कोई सला दे सकता है या वो व्यक्ति आपके लिए एक एसेट साबित हो सकता है बात करते हैं करक्राशी वालों के लिए आपके लिए सिटुवेशन पॉजिटिव हैं कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है जिस तरह से चल रहा है वैसे ही चलाईए समानेता परिस्तिती रहेगी कुछ खास उतार चलाव दिन में नहीं देखने को मिलेगा स्वास समंदी चिंताएं दूर होती हुई नजर आएंगी परिवार के साथ या परिवार की किसी सदस्थे के लिए कुछ न कुछ मेंटरपूर्ण सपोर्ट यसे हो कर पाएंगे और परिवार के साथ आज के दिन अगर समय विताएंगे तो आपको आगे आने वाले समय के लिए रेजिविनिट करके जाएगा कुल मिला के ये एक अच्छा आपके लिए एक मोहल बन सकता है परिवारिक स्थिर्ता के संदर्व में अगर कहूं जहां पर आप रिलाक्स भी हो रहे हैं और आगे की चुनोतियों का सामना करने के लिए भी अपने आपको तयार कर रहे हैं रिलेशन्शिप में खास तोर पर पर्सनल रिलेशन्शिप में आज के दिन क्लारिटी रखने की जरूरत है बात करते हैं सिंगराशी वालों के लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है सिंगराशी वालों संतुलन थोड़ा साच के दिन आपका बिगड़ सकता है किसी चीज़ को लेकर आप ठ्रिगर हो सकता है कि आप immediately retaliated feel करेंगे retaliation की तरफ आप बढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको आज के दिन स्थिर्था के साथ सुजबूच का परिशे देते हुए अपने मन को शांत रखते हुए कठिन या जो विशम परिस्तितियां है उनको सामना करने की कोशिश करनी चाहिए बात करते हैं कने राशिवालों के लिए आज के दिन कने राशिवालों आप और आपका परिवार कुछ न कुछ नहीं परिस्तितियां अपने लिए इजाद कर सकते हैं पॉजिटिविटी अपने मन में बना कर रखें जिस तरह से आप चल रहे हैं परिवार के साथ खड़े रहें, माता पिता के स्वास्त के प्रती अगर आप थोड़ी सी चिंताओं को लेकर आगे चल रहे हैं या किसी कारण वश आप अपने परिवार के किसी विर्दतम स्वास्त के स्वास्त को लेकर चिंतत हैं, तो वहाँ पर आपकी चंता खत्म होती है, यानि कि आपको सही सला या सही हेल्प आज के दिन मिल जाएगी बात करते हैं तुलाराशी वालों के लिए तुलाराशी वालों अपने आपको और पॉजिटिव बनाने की कोशिश करिए मन को स्थिर रखिए सब तरफ से नकरात्मक उर्जा को हटाते हुए अपने लिए सैमित वहवार लेकर अपने जीवन में आएं पॉजिटिविटी को बनाते हुए आगे बनें साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव और अगर वो कोट में है तो वहाँ पर भी आज के दिन आपको कोई हेल्क मिलेगी या फिर नेगोशियेट करने की परिस्थिति आपकी पॉजिटिव होते हुए नजर आएगी बात करते हैं व्रिश्यक्राशी वालूं के लिए आपके लिए व्रिश्यक्राशी वालूं सब कुछ ठीक रहेगा कुछ खास टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आज के दिन अपने और अपने परिवार के लिए कुछ नया कर पाएंगे परिवार के साथ बिताईगी समय जिससे की quality time बिताया हुआ आपको और positive करके जा सकता है साथी साथ अगर आपने कोई run लिया है और उसकी repayment की अगर आपको चिनता है तो वो परिस्टिती भी अब आपकी साकार होते हुए नजर आएगी कुल मिला के सब तरस से आपको positivity अपने situations में अपनी परिस्टितियों में देखने को मिलेगी बात करते हैं धनूराशी वालों के लिए धनूराशी वालों अगर आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन positivity को embrace करने का है आज का दिन अपनी सबी चीज़ों को अपने लिए positive आप ढाल सकते हैं लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव साजा होता हुआ नजर आएगा माता-पिता के स्वास के प्रती थोड़ा सा सम्वेदिन शील्ड रहने की जरूरत है बुजर्गों के प्रती जो आप अपने लिए भावनाय रखेंगे वो आपको आज के दिन आशिरवात के रूप में positivity दे कर जाएगी साथी साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए निवेश से लेकर कोई मेत्रपूर निरने ले सकते हैं लॉंग टर्म फिनैंशल अगर मैं बात करूं investment की या निवेश की तो वो आपके लिए काफी ज़दा लाबदाएक साबित हो सकती है बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए मकर राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है स्थिर्था सब तरफ से बनी हुई है नया कामकाज अगर शुरू किया है तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट दे रहा है माता-पिता के या बुजूर्गों के स्वास की तरफ थोड़ा सध्यान देने की जरूरत है क्योंकि इन टुटालिटी आज के दिन आपके लिए भी परिस्तिदी परिवार से जुड़ी हुई है साथी साथ आज के दिन आपको कोई बहुमूल राय किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से मिल सकती है वो व्यक्ति आपका मेंटॉर हो सकता है आपका कोई घनिष्ट मित्र हो सकता है multiple income resources पर अगर आप काम करने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा एक समय माना जा सकता है बात करते हैं कुम्राशी वालों के लिए कुम्राशी वालों आपके लिए situations positive हैं मन आपका शान्त है विचारधारा है आपकी प्रबल है पराक्रम में वृद्धी होते हुए देखेंगे अपने आपको संपूंता के साथ completeness के साथ आगे बढ़िए आपके अंदर काफी आए रखें इसी मोमेंटम के साथ अगर आप अपनी situations को handle करते हुए चलेंगे तो जो professionally आप अपने लिए आप अचीव करना चाहते थे वह situation आपके सामने most likely 10 दिन के अंदर आ जाएगी बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए मीन राशी वालों आच के दिन आपके लिए positivity स चल रहे हैं उतनी परिस्तिती खराब नहीं है इसलिए आज अपने आपको थोड़ा सा रिलाक्स करिए साथी साथ आज के दिन अगर आप चाहते हैं पारिवार एक स्थिरता बनी रहे तो परिवार के लिए कुछ न कुछ नया करिए जिससे की परिवार के सदस से एक साथ ब कराएगा आज के दिन आपको फिनैंशली कुछ ना कुछ फाइदा हो सकता है कही निवेश करने की सोच रहे थे तो वो भी आपके लिए कोई परिस्ति लाबदा एक सिद्ध हो सकती है ये के साथ मुझे आग गया दीजे मैं कल फिर आजिन होगी नमसकार